Hello everyone, a very good morning to one and all present here. Myself Meenakshi और स्वागत आप सभी का अड्डा 247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। तो एक बार जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर हमारे साथ जुड़ गए हैं फटाफट बता दीजिए कौन कौन हमारे साथ यहाँ पे कनेक्ट हो गया है, और जो जो भी कनेक्ट हो गए हैं फटाफट एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे और अपने सभी मित्रगणों के साथ जहाँ जहाँ भी आप लोग उनके साथ कनेक्टेड हैं, व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे, जहाँ जहाँ भी आप लोग कनेक्टेड हैं, हर जगह क्या है भाई वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिए, ठीक है। और अगर ऑडियो क्लियर है, वीडियो क्लियर है तो मुझे थम्स अप दे के बता दीजिए that you are ready for the today's amazing session, कि आज के इस सेशन के लिए आप लोग एकदम से तैयार हैं। डेली हम अपनी क्लास में क्या है भाई, प्रबंध के जो सिद्धांत हैं हमारे, ठीक है, प्रबंध के क्या है भाई हमारे जो सिद्धांत हैं, उन सभी सिद्धांतों को हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। टोटल हमारे चौदह प्रिंसिपल्स हैं, उसमें से कुछ एक प्रिंसिपल जो है वो हम डिस्कस कर चुके हैं। साथ ही मैं आप लोग को बता दूं कि अगर आप बिल्कुल फ्री में एक एक चीज़ों को पढ़ना चाहते हैं तो आज ही हमारी अड्डा 247 की ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि ये सारे फीचर्स तो आपको मिलेंगे ही, साथ ही साथ आपको क्या है वन परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट यहाँ पर मिल जाएगा, जिससे आप किसी भी बैच को परचेज़ करने में यूज़ कर सकते हो। गुड मॉर्निंग मक्खन जी, टीना, सभी को गुड मॉर्निंग, सुमिन, सुनील कुमार। तो भाई हम कल तक की क्लास में सात हमारे जो प्रिंसिपल्स हैं उनको डिस्कस कर चुके हैं। आज हमारा अगला है केंद्रीयकरण और विकेंद्रीयकरण। केंद्रीयकरण का मतलब क्या होता है कि भाई देखो, केंद्रीयकरण, केंद्रीयकरण मतलब कि एक ये आपका बिंदु है, ठीक है, इसी पर आप क्या है भाई केंद्रित है, ठीक है, आपका जो सारा ध्यान है, सारा का सारा आपका जो फोकस है, सारी चीज़ें क्या है आपकी इस बिंदु पर ही है, ठीक है। तो ऐसे ही हमारे ऑर्गेनाइजेशन में भी होता है कि भाई जो हमारी, और मान लीजिए कि ऑर्गेनाइजेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो आपका केंद्र बिंदु है ये क्या है भाई आपकी टॉप मैनेजमेंट, ठीक है, और टॉप मैनेजमेंट ही हर तरह का डिसीजन, ठीक है, कोई भी डिसीज़न है, कोई भी छोटा डिसीज़न है, बड़ा डिसीज़न है, किसको हायर करना है, किसको क्या करना है, सारी की सारी जो चीज़ें हैं वो किसके द्वारा ली जाती है, टॉप मैनेजमेंट के द्वारा ही ली जाती हैं, ठीक है। सारी की सारी हमारी जितनी भी डिसीजंस हैं वो सारी की सारी डिसीज़न हमारे किससे लिए जाती हैं, टॉप मैनेजमेंट की। एक ही है, एक ही जैसे केंद्र बिंदु होता है कि आप सिर्फ उसी पर ही क्या कर रहे हैं, फोकस कर रहे हैं, तो उसी तरीके से हमारा केंद्रीयकरण में भी होता है कि जितने भी पूरे ऑर्गेनाइजेशन में टॉप लेवल है, मिड लेवल है, लोअर लेवल है, प्लेटफॉर्म एरिया पे काम करने वाले जितने भी पर्सन हैं, सभी के द्वारा जितने भी डिसीजन है वो सिर्फ एक ही बंदा लेगा, एक मतलब हमारी जो टॉप मैनेजमेंट है सिर्फ वही क्या लेगी भाई, वो डिसीजन लेती है, उसे हम क्या कहते हैं, केंद्रीयकरण। यानी कि जब देखो इसमें कहा गया निर्णय लेने का अधिकार यदि केंद्रित है तो इसे केंद्रीयकरण कहेंगे, कि जो डिसीजन है वो सिर्फ एक ही पर्सन लेगा, ओनली वन पर्सन, ठीक है। क्या है भाई, वो आपका सिर्फ एक ही पर्सन क्या है सारे के सारे डिसीजंस को लेगा, उसे हम कहते हैं केंद्रीयकरण। और जो आपका विकेंद्रीयकरण है उसमें क्या है भाई कि जैसे अब आपकी ये क्या है, टॉप मैनेजमेंट है, ठीक है, मिड मैनेजमेंट है, और क्या है भाई आपकी लोअर मैनेजमेंट है। टॉप मैनेजमेंट इंपॉर्टेंट वन जो डिसीजन है, ठीक है, जो इम्पोर्टेंट वन डिसीजन है वो कौन लेती है, टॉप मैनेजमेंट। और जो बाकी के डिसीजन है, ठीक है, बाकी के जितने भी डिसीजन है वो सारे के सारे डिसीजन क्या है भाई, किसके द्वारा लिए जाते हैं, हमारी मिड लेवल की जो मैनेजमेंट है या फिर जो हमारी क्या है लोअर लेवल की मैनेजमेंट है, ठीक, ठीक है, उन सबसे मतलब जो इम्पोर्टेंट वन डिसीजन है वो सिर्फ और सिर्फ क्या है एक ही पर्सन लेगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट वन डिसीजन है, जैसे आप लोग भी अपने घरों में क्या है भाई, आप लोगों के भी घरों में क्या है, जो आपके पेरेंट्स है, मम्मी या पापा, ठीक है, उनमें से किसी एक के मतलब आपकी लाइफ का, जैसे कि मान लीजिए कि जैसे पहले के टाइम में होता था, खैर आजकल तो क्या है अगर आपको अपनी शादी का जो डिसीज़न है ना वो आप खुद अपने लेवल पे भी ले सकते हो, लेकिन पहले के समय में क्या होता था कि हमारी लाइफ के बारे में हमारे सारे डिसीज़न, हम कहाँ पर पढ़ेंगे, क्या करेंगे, शादी वगैरह करो, और जितने भी डिसीज़न है हमारे सारे के सारे डिसीज़न हमारे पेरेंट्स के द्वारा ही लिए जाते थे। तो यानी कि हर हर छोटा बड़ा, हाँ ज़िंदगी हमारी है, लेकिन हमारे लिए जितने भी डिसीजन है वो सारे कौन लेंगे, हमारे पेरेंट्स लेंगे। तो उसे हम कहते हैं केंद्रीयकरण, कि जहाँ पर जो डिसीजन है वो सिर्फ एक ही पर्सन के द्वारा लिए जा रहे हैं, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ जितने भी डिसीजन है वो सिर्फ एक ही पर्सन ले रहा है, that is your top management. और जब जो इम्पोर्टेंट वन डिसीजन है वो तो हमारे पेरेंट्स ले रहे हैं, मतलब जो टॉप मैनेजमेंट है वो ले रही है, और जो हमारे डेली रूटीन के डिसीजन है, डेली रूटीन के, अब जैसे कि मान लीजिए कि शादी का जो डिसीजन है वो तो घर वाले लेंगे, ठीक है, लेकिन आपको किस कॉलेज में पढ़ना है, कौन सा सब्जेक्ट आपको पढ़ना है, क्या लेना है, कौन से एग्जाम की तैयारी करनी है, कोचिंग कहाँ से लेनी है, डेली रूटीन के जो भी छोटे मोटे छोटे मोटे जो भी डिसीजन है वो सारे डिसीजन किसके द्वारा लिए जाते हैं, मिड मैनेजमेंट या फिर लोअर मैनेजमेंट के द्वारा, ठीक है, उसे हम कहते हैं विकेंद्रीयकरण। अब थोड़ा सा बुक की तरफ चलते हैं। देखो इन्होंने कहा कि निर्णय लेने का जो अधिकार है यदि वह केंद्रित है तो इसे हम केंद्रीयकरण कहेंगे, जबकि अधिकार यदि एक से अधिक व्यक्तियों को सौंप दिया जाता है।
मतलब हर कोई पर्सन अपने अपने लेवल पर क्या ले सकता है भाई, डिसीजन ले सकता है, ठीक है। हर पर्सन क्या है, अपने अपने लेवल पर कोई भी किसी भी तरीके का डिसीजन ले सकता है। एक से ज़्यादा व्यक्ति डिसीजन ले सकता है तो उसे हम विकेंद्रीयकरण कहेंगे। फेयोल के शब्दों में अधीनस्थों का विकेंद्रीयकरण के माध्यम से अंतिम अधिकारों को अपने पास रखने से क्या है, संतुलन बनाए रखने की आवश्यकता होती है। यानी कि जो भी हमारे जूनियर हैं, क्योंकि देखो विकेंद्रीयकरण होगा, डिसेंट्रलाइजेशन होगा, तो सारे के सारे top management important one decision लेंगी, जो बाकी के डिसीजन है मिड मैनेजमेंट और लोअर मैनेजमेंट के द्वारा लिए जाएंगे, ठीक है। तो यानी कि जो भी जूनियर है वो जूनियर अपने अपने लेवल पर क्या ले सकते हैं भाई, डिसीजन ले सकते हैं। लेकिन केंद्रीयकरण की स्थिति में जो कंपनी है वहां पर जो सारी चीजें हैं वो कंपनी ही डिसाइड करेगी, कंपनी की जो टॉप मैनेजमेंट है वही डिसाइड करेगी, ठीक है। टॉप मैनेजमेंट ही सब कुछ डिसाइड करेगी, तो वहां पर आपके डिसीजन लेने में क्या है भाई, क्योंकि एक ही पर्सन ने डिसीजन लेना है तो जो डिसीजन है वो जल्दी लिया जाएगा। और यहाँ पर जो डिसीजन लेना है भाई वो काफ़ी सारे लोगों ने मिलके लेना है, तो वहाँ पर थोड़ा डिले रहेगा, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे इसने कहा कि जितने बड़े बड़े संगठन हैं उनमें आपका क्या होगा, विकेंद्रीयकरण, क्योंकि अगर आपका जो ऑर्गेनाइजेशन है वो बहुत बड़े लेवल पर है, ठीक है, कि बहुत बड़े लेवल पर अगर आपका ऑर्गेनाइजेशन है तो वहाँ पर जो आपके सारे के सारे डिसीजन है वो अलग अलग लोग लेंगे, टॉप मैनेजमेंट अलग लेगी, मिड मैनेजमेंट अपने लेवल पे, लोअर मैनेजमेंट अपने लेवल पे, तो वहाँ पर आपका क्या रहेगा, डिसेंट्रलाइजेशन। और अगर आपका ऑर्गेनाइजेशन क्या है, छोटा सा है, तो हम क्या करेंगे, एक ही पर्सन क्या है सारे के सारे डिसीजन अपने लेवल पर ले सकता है, ठीक है। जैसे इन्होंने कहा उदाहरण के लिए, हमारे देश में पंचायतों को गांव के कल्याण के लिए सरकार द्वारा प्रदत्त निधि के संबंध में निर्णय लेने और उनको व्यय करने के अधिक अधिकार दिए गए हैं। अब पंचायतें जो हैं वो अलग अलग लेवल पर होती हैं, है ना, मतलब बहुत ज़्यादा हैं, तो उन पंचायतों को जो भी गवर्नमेंट हेल्प कर रही है वो हेल्प वो अपने हिसाब से क्या है भाई खर्च कर सकते हैं कि किसको ज़्यादा देने हैं किसको कम देने हैं, ठीक है। तो ये था भाई आपका सेंट्रलाइजेशन और डीसेंट्रलाइजेशन, ठीक है। सेंट्रलाइजेशन का मतलब कि सारे डिसीजन एक ही पर्सन के द्वारा लिए जाते हैं, ठीक है, एक ही पर्सन के द्वारा सारे डिसीजन जो है वो लिए जाते हैं। और डिसेंट्रलाइजेशन में एक से ज़्यादा व्यक्तियों के द्वारा, ठीक है, एक से ज़्यादा व्यक्ति क्या लेंगे भाई, अपना डिसीजन लेंगे। समझ में आया? तो इसका क्या रहेगा, पॉजिटिव इफेक्ट क्या रहेगा कि इससे वर्कलोड जो है सुपीरियर का कम हो जाएगा, जल्दी डिसीजन लिए जाएंगे, increase in the encouragement of the subordinate, कि आप अपने सबॉर्डिनेट को एनकरेज कर सकते हो, ठीक है। और नेगेटिव इफेक्ट क्या रहेंगे कि अननेसेसरी इंक्रीज हो जाएगा वर्कलोड में सुपीरियर के, और इन केस ऑफ सेंट्रलाइजेशन की अगर सेंट्रलाइजेशन होगा मतलब एक सारा के सारे जो डिसीजन है एक ही व्यक्ति के द्वारा लिए जा रहे हैं, तो उससे क्या होगा, <coughs> सॉरी, तो जो भी सुपीरियर है, ठीक है, जो भी सुपीरियर, क्योंकि सारे के सारे जो डिसीजन है वो एक ही व्यक्ति ने लेने हैं, ठीक है, एक ही व्यक्ति ने लेने हैं, तो इसलिए अननेसेसरी उसका जो है काम बढ़ जाएगा। और डिसेंट्रलाइजेशन में जो भी जूनियर है उनका काम बढ़ जाएगा, ठीक है। ये लिखा हुआ भाई टाइम, ये लिखा तो हुआ है साढ़े दस बजे उत्तम कुमार जी, ये लिखा हुआ है टाइम साढ़े दस बजे, ठीक है। एंड रॉन्ग डिसीजन अगर कोई सुपीरियर ले लेता है तो उससे भाई काम बिगड़ जाएगा, अनकरेजमेंट भी नहीं होगी। अब बढ़ते हैं आगे, सोपान श्रृंखला, ठीक है। सोपान श्रृंखला हम किसे कहते हैं कि भाई जैसे इसको ना आप एक ये इस डायग्राम से समझिए कि ये डायग्राम क्या कह रहा है कि जैसे अब मान लीजिए ए पर्सन, ये बी है, ये सी, ये डी, ये ई, ये F, P O N M L, ठीक है। तो हमारी सोपान श्रृंखला क्या कहती है कि किसी भी संगठन में जो उच्च अधिकारी और अधीनस्थ कर्मचारी हैं वो होते हैं, ठीक है। मतलब दे, देखो अब जैसे ए है, ये क्या है भाई आपका उच्च अधिकारी, ठीक है। जो B C D E F, ये क्या है भाई आपके, बी किसका जूनियर है, ए का, सी किसका जूनियर है, बी का, डी किसका जूनियर है, सी का, ई डी का, एफ ई का, ठीक है। यानी कि ई जो है एफ का क्या है, सीनियर है, ठीक है। ई क्या है भाई आपका सीनियर है, किसके लिए, एफ के लिए। और डी का क्या है भाई ये जूनियर, ठीक है, डी का क्या है ये जूनियर है। तो यानी कि ई जो है वो सीनियर भी है और आपका क्या है भाई जूनियर भी है, ठीक है, सीनियर भी है जूनियर भी है। ई एफ के लिए सीनियर है और डी के लिए क्या है भाई वो जूनियर है। तो हर एक ऑर्गेनाइजेशन में क्या है आपके उच्च अधिकारी भी होते हैं और अधीनस्थ भी होते हैं। तो उच्चतम पद से निम्नतम पद तक एक औपचारिक अधिकार रेखा को ही, ठीक है, मतलब टॉप लेवल से मिड लेवल, मिड लेवल से आपका लोअर लेवल, ठीक है, सारे की सारे की क्या होती है भाई एक श्रृंखला बनी होती है। मतलब अगर एफ को कोई भी कम्युनिकेशन करना है, कोई भी अपनी बात रखनी है, तो वो पहले क्या करेगा, अपने जो भी उसका उच्च अधिकारी है, उसका जो सीनियर है यानी कि ई, उससे बात करेगा। ई उस बात को फिर डी के साथ रखेगा, डी सी को, सी बी को और बी ए को। मतलब एफ डायरेक्टली ए से बात नहीं कर सकता अगर उसको कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी कम्युनिकेशन करना है, कुछ भी, ठीक है। तो यानी कि एक क्या है भाई इसकी पूरी ऐसे लाइन है और आपको उस लाइन को ही क्रॉस करना पड़ेगा। अब सेम ऐसे ही जो ए है, अगर ए ने कोई भी कोई भी डिसीजन लिया है तो वो डिसीजन ए किसको बताएगा, बी को, बी किसको बताएगा, सी को, सी किसको बताएगा, डी को, डी ई को, और ई किसको बताएगा भाई आपका एफ को, ठीक है।
तो उसे हम क्या कहते हैं, सोपान श्रृंखला। ठीक है, उसे क्या कहा जाता है भाई, आपका सोपान श्रृंखला कहा जाता है। अब बी और एल जो क्या है, एक ही लेवल पे है, ठीक है, एक ही लेवल पे है। सी और एम एक लेवल पे है, ठीक है, डी एन एक लेवल पे है, ई ओ एक लेवल पे, एफ और पी एक लेवल पे। तो अब मान लीजिए कि अगर जो एफ है, एफ को क्या करनी है भाई, बात एन से करनी है। एफ को कोई भी काम है, कोई भी इंफॉर्मेशन है, वो किसको देनी है भाई, एन को इंफॉर्मेशन देनी है। तो हमारी सोपान श्रृंखला क्या कहती है कि जो एफ है उसको पहले ये बात किसको बतानी पड़ेगी, ए को। ए किसको बताएगा, डी को, डी किसको बताएगा, सी को, सी किसको, बी को, बी ए को, फिर ए एल को, एल एम को और एम एन को। इस तरीके से आपका क्या होगा भाई, कम्युनिकेशन होगा। ठीक है, लेकिन लेकिन जैसे डी और एन क्या है, एक ही लेवल पे है, तो जो ये एक लेवल पे हैं ये सभी आपस में क्या कर सकते हैं भाई, कम्युनिकेशन कर सकते हैं। ठीक है, क्या है भाई, ये आपस में कम्युनिकेशन कर सकते हैं और उसे ही हम क्या कहते हैं भाई, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं, गैंग प्लांक, यानी कि समतल संपर्क। ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं, गैंग प्लांक, यानी कि जब आपका, जैसे मैं एक मिनट इसको ना सारा को इरेज कर दूं, हाँ, कि अगर मैं जैसे कहूँ कि बी और L, C M, D N, E O और एफ पी, अगर ये आपस में, क्योंकि ये एक ही लेवल पर हैं और ये जब एक ही लेवल पर हैं तो एक दूसरे से जब वो कम्युनिकेशन कर रहे हैं तो उसे हम क्या कहेंगे, समतल श्रृंखला। ठीक है, उसे क्या कहा जाएगा भाई आपका, समतल श्रृंखला। ठीक है, उसे क्या कहा जाएगा भाई आपका, समतल श्रृंखला कहा जाएगा। ठीक है, और इंग्लिश में इसको बोलते हैं हम गैंग प्लैंक, कि जब एक ही लेवल पे, ठीक है, जब क्या है भाई, एक ही लेवल पे जितने भी एम्प्लॉयज है जब वो आपस में इकट्ठा एक दूसरे से बात कर रहे हैं उसे हम कहते हैं गैंग प्लैंक। लेकिन ये सोपान श्रृंखला का क्या हो रहा है, उल्लंघन हो रहा है। ठीक है, जो हमारी सोपान श्रृंखला है उसका क्या हो रहा है, उल्लंघन। क्योंकि सोपान श्रृंखला क्या कहते हैं कि अगर एफ को कोई भी इंफॉर्मेशन एम को देनी है तो वो पहले एफ क्या करेगा, ई को देगा, ई डी को, डी सी को, सी ए मतलब ए एफ क्या देगा ई को, ई डी को बताएगा, डी सी को बताएगा, सी बी को बताएगा, बी ए को बताएगा, ए फिर एल को बताएगा। इस तरीके से आपका कम्युनिकेशन होगा, ठीक है, इस तरीके से आपका कम्युनिकेशन है। लेकिन जब एक लेवल वाले आपस में कम्युनिकेशन करते हैं तो ये हमारी सोपान श्रृंखला का क्या होता है भाई, उल्लंघन होता है और उसे हम कहते हैं समतल श्रृंखला। ठीक है, समझ में आया। अब चलते हैं यहाँ पर। फेयोल के शब्दों में संगठनों में अधिकार और संप्रेषण की श्रृंखला होनी चाहिए जो ऊपर से नीचे तक, और उसी के अनुसार प्रबंधक और अधीनस्थ भी आपके होने चाहिए। ठीक है, फेयोल के अनुसार औपचारिक संप्रेषण में सामान्यतः इस श्रृंखला का उल्लंघन नहीं करना चाहिए। ठीक है, यदि कोई आकस्मिक स्थिति है तो डैश सीधे अडैश से समतल संपर्क के द्वारा संपर्क साध सकता है, जैसा चित्र में दर्शाया गया है। यह क्या है भाई, आपका छोटा मार्ग है, ताकि इसका प्रावधान इसलिए किया गया क्योंकि आपके कम्युनिकेशन में क्या हो भाई, देरी ना हो, जो भी आपको डिसीजन लेने है वो आप टाइमली ले सके। व्यवहार में आप देखते हैं कि कंपनी में कोई भी श्रमिक सीधा मुख्य कार्यकारी अधिकारी से संपर्क नहीं कर सकता। यदि उसे आवश्यकता है भी तो सभी औपचारिक स्तर अथवा फोरमैन, फिर वो अधीक्षक, सुपरवाइजर, फिर मैनेजर, फिर निर्देशक आदि को विषय के संबंधित ज्ञान होना चाहिए। केवल आकस्मिक परिस्थितियों में ही एक श्रमिक मुख्य कार्यकारी अधिकारी से क्या कर सकता है, डायरेक्ट कम्युनिकेशन कर सकता है। बताइए, समझ में आ गए? यहाँ तक समझ में आ गए दोनों के दोनों प्रिंसिपल, सोपान श्रृंखला और केंद्रीयकरण विकेंद्रीयकरण बताएंगे। जय श्री महाकाल। प्रदुमन पनवार जी उज्जैन से, बहुत बढ़िया, आप तो महाकाल की नगरी से हैं, बहुत बढ़िया। समझ में आ गए, बढ़ते हैं आगे। तो ये दे ही रखा है, देखो ये स्केलर चेन है आपकी, जब एफ पी से क्या कर रहा है, बात कर रहा है, तो that is your gang plank. ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं, scalar chain. Formal line of authority which moves from highest to lowest rank. ठीक है, जो क्या है भाई आपकी फॉर्मल लाइन है अथॉरिटी की, जो ऊपर से लेकर नीचे तक एक स्ट्रेट लाइन में, ठीक है, क्या है भाई, एक स्ट्रेट लाइन में मूव करती है। गैंग प्लैंक आपको बता दिया। तो इससे क्या है भाई, आपके जो फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन है वो ऑर्डरली फ्लो होती है, बेटर रियलाइजेशन होता है क्योंकि अथॉरिटी है, मतलब हर पर्सन ये सोचेगा कि हाँ भाई पहले जो बात है वो मुझे बताई गई है। ठीक है, यानी कि जो हमारा जूनियर है उस जूनियर ने पहले सीनियर को तवज्जो दी है, महत्व दिया है, तो वो भी खुश रहेंगे, राजी रहेंगे, उनको एक रिस्पेक्ट वाली फीलिंग रहेगी, जल्दी सॉल्यूशन हो जाएगा। लेकिन इसके नेगेटिव इम्पैक्ट भी है, जो इन्फॉर्मेशन है, क्योंकि भाई आप देखो <coughs> अगर कोई भी इंफॉर्मेशन एफ को बी को देनी है तो ई, डी और सी, उसमें क्या कर सकते हैं भाई, कुछ ना कुछ चेंज कर सकते हैं, है ना। मतलब बात को तोड़ मरोड़ा जा सकता है, मॉडिफाई किया जा सकता है। ज़रूरी नहीं है कि एफ ने जो इन्फॉर्मेशन बी के लिए दी है वो एकदम आपकी एकदम सही है, ठीक है। उसमें क्या है आपके चेंज हो सकते हैं, मॉडिफिकेशन हो सकता है। तो इससे जो है फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन अफेक्ट होगा। रिश्तों में क्या है, कड़वाहट होगी, क्योंकि अगर आप अपने क्लोज सुपीरियर को इग्नोर कर देते हो। Increase in problem because non availability of information in time, कि भाई आपको टाइम पर सारी इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी इसलिए आप उन चीज़ों को इग्नोर भी कर देते हो। तो अगर आप इसी तरीके से अपनी एक एक कॉन्सेप्ट को बिल्कुल बारीकी से समझना चाहते हैं general management की, तो मैं आप लोग को बता दूं कि भाई हमारा नर्मदा पटवारी का सब ग्रुप टू और सब ग्रुप फोर का जो बैच है वो शुरू हो चुका है बीस दिसंबर से, ठीक है। तो भाई जल्दी जल्दी अगर आप भी पटवारी की सब ग्रुप टू या सब ग्रुप फोर सभी की अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं एक ही जगह पर, ठीक है, ठीक है, तो भाई आप इस बैच में जल्दी से एनरोल कर लीजिए, क्योंकि 20 दिसंबर से जो क्लास है वो शुरू हो चुकी है। थोड़े टाइम में मेरी भी जो है इसमें क्लासेस शुरू हो जाएंगी। तो अगर बिल्कुल फ्री में पढ़ना है तो रोज़ सुबह साढ़े दस बजे जुड़िए, नहीं तो भाई वाई तीन सौ सैंतीस कूपन कोड का इस्तेमाल करके सिर्फ और सिर्फ सात सौ रुपये में आप अपने क्या है गवर्नमेंट जॉब की तैयारी बिल्कुल आसानी से एक एक कॉन्सेप्ट के थ्रू, जिसमें आपको सब कुछ मिलेगा, ना आपको कोई बुक की, की टेंशन रहेगी, ना नोट्स बनाने की टेंशन, क्योंकि एक ही सोर्स पर आपको सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। एक ही सोर्स पर क्या है भाई आपको सब कुछ जो है वो मिल जाएगा। आप चाहे तो एमपी का महापैक भी ले सकते हैं। आज ये महापैक आपको सिर्फ और सिर्फ नौ सौ रुपये में मिल रहा है, पूरे एक साल की वैलिडिटी रहेगी और इसकी जो वैलिडिटी है वो सिर्फ छः महीने रहेगी। तो फ़ायदा देख लीजिए, दो सौ रुपये देके आप पूरा एक साल तक, और वो भी एमपी के किसी भी एग्जाम्स की तैयारी यहाँ पर कर सकते हो। कूपन कोड इस्तेमाल कीजिएगा वाई तीन सौ सैंतीस, जो आपको देगा seventy eight percent discount plus hundred percent concept clarity, ठीक है जी। Okay, bye bye, take care, thank you so much. कल फिर मिलेंगे सेम टाइम सेम जगह अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन पर साढ़े दस बजे।